एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे बहुत ही खराब शॉट सेलेक्शन ना प्लेस कर पाए ना टाइम और सीधा फिल्डर के हाथ में कैच दे बैठे बहुत ही निराश लग रहे हैं बल्ले बाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए ओ ऐसा लगता है गेन को देखा ही नहीं वहाँ पर बोलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहाँ ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवर्ग करके आना बल्ले बाज को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है बहुत ही बड़ा सिक्स मानो कह रहे थे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं इन्हें अपने लाइन और लेंग्ट को यहाँ सुधार ना होगा वर्णा पले बास तो इन्हें माफ करने के मूड में नहीं है फिल्डिंग में परिवर्तन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म अफ इस लाइफ वाह क्या बात है जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा और यह बोल्ड बैट से तो चुकी पूरी तरीके से लेकिन स्टम्स नहीं चुक पई निराश होकर पैविलियन के तरफ लोटते हुए काबिले तारीफ गेनबाजी और बहुती संतुश लग रहे हैं गेनबाज काबिले एंड है है काबिल hah झाल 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 बल्लेबाज अपनी पहली गेन की तयारी करते हुए खेलने की कोशिश और पूरी तरा चुट बल्ले से निकलते ही अपनी किस्मत लिखवा गई थी ये गेन एक बड़ा शौट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी उटा के खेल दिया है शांदार बल्ले बाजी और ये छे रन दूसरी ओवर की शुरुआत यहां स्पिनर से करवाया जा रहा है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां पॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रन बहुत ही अच्छा गैप निकाल रहे हैं आज बहुत ही सटीक प्लेस्मेंट बलेबास का बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे ऐसे फ़र्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फ़र्म उफ इस लाइफ वाह क्या बात है चार रन बेहतरीन टाइमिंग का प्रदर्शन यहां यह एक ऐसे बल्ले बाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे हैलारान तेजी से लेते हुए बहुत ही बड़िया फिल्डिंग का प्रदर्शन है ओ बहुत ही भेदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहां छे रन जिस तरह की शॉट पिच बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं यह गेंदबास अक्सर बल्ले बास बैक फुट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं बढ़ी ही थेज गतिकी गेंद थी ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है खनक करने में नाकाम पूरी तरह मिस किया गेंद की लाइन एन लेंग्ध को समझ के खेलना होगा यहां बल्ले बास की आँखे तो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेंद बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग्ध समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे बहुत ही भागेशाली रहे वहां बिस कर गए बहुत ही बढ़ी आगेद बास है निराश लग रहे हैं वहां मेरी माने तो अपने आप को खुश किसमत समझे जो अब भी क्रीज पे ही खड़े है उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका एक बड़ा शौट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और ये आउट और दूसरे शोर पे भी तेज गेंदबास को ही लाया जा रहा है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंदबाजी करनी होगी यहां पूरी तरह मिस किया वहां अपने आपको थोड़ा वक्त देते हुए समल कर खेलना होगा इन्हें उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रणी मिट्वीन दे विकेट्स ओ ऐसा लगता है गेम को देखा ही नहीं वहां पे और ये शॉट पस एक रह नहीं निकाल पाए बल्ले बाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए अगर इसी तरह मारते रहे तो बॉल चेंज करने की नौवत आ जाएगी बहुत ही खुबसूरत बाउंडरी ओ बहुत ही भेदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है जो मदद इस गेन बास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा मैं तो इनसे यही कहना चाहूंगा कि पहले कुछ के इन देख तो लो आग बंद करके बल्ला गुमाने के लिए तो पूरा इनिंग ही बाकी है हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाए थे यहां और यह आउट बल्ले बाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए